इन्टरनेट केम्पूटर से लोग दूर होते हैं ऐसी समय में मोबाइल की तक्जिक से हमारे इलाका के लिए खासतों पर आदिवासी इलाका के लिए सिजिनेर स्वार की जो सुरुवात की गई है ये बहुत मतकून बात है क्योंकि हम जिस इलाका में रहते हैं वहां के इस्थानी अकबार के लोग दूर के अचल पर नहीं पहुशते हैं और उनकी जो छोटे-छोटे बुदियादी सवाल है वो बहार नहीं निकल पाती है सवाल के मतलब यह है कि जो समस्याएं है वह बहार नहीं निकल पाती है लेकिन जब से ये मोबाइल की तखनीक के बारे में मुझे पता चला है और मैं जहां भी जाती हूं हर लोगों को पताने की कोशिश करती हूं और हमारे इलाका में इसका उप्योग भी किया जा रहा है मेरे को कुछ नहीं मिलता है रिपोर्ट भी किया कच भी किया तो रासन पानी भी नहीं मिलता है नहीं हम लोगो क्या कहता है पैसा भी नहीं मिलता है पंशायत में किया और यह क्या सक्यू में किया तब भी हमारा सुनाई कुछ नहीं आता है हां बोलता है फे हां तिन-तिन सा विए पर दोगाल भीते हुए है, कुछ उने मिलता है हमला. CGNet ओकर से हमला घर बैठे अपन जहां भी रब हो हमापुरा अपन चत्थिज गाड के जोन भी समास्य होला CGNet के द्वारा अपन सुन सकता है. भेज भी सकता है, अपन समस्य रग भी सकता हमला कुछ उपाई भी पता सकते, CG, पेठा, जवर्दास्ति है, अच्छा है. दिखने बहुत छोटा लगता है मोबाईल, लेकिन बताओ मोबाईल के माध्यान से हम जो बात कहेंगे वो इंटर्नेड तक पहुँच रही है, और इंटर्नेड से हमारी समुदाय की जो ख़बर है वो बहार निकल रही है, ये बहुत ही अच्छा तकनिक है मोबाईल, मैं भ बहुत है